क्लास 9th Maths, Chapter 3, 3.2 Exercise Question 6 Find the value of x, log 64, पावर 8 is equal to x by 2 है पहले सब से इसको exponential form में लिखेंगे exponential form में लिखने के लिए आपने लॉग हटा देने, 64 खाली रह रहेगा 64 की पावर, पावर x by 2 बन जाएगी यहीं, x by 2 पावर बन जाएगी और 8 जब वो इस इक्वल में चला दाएगा 64 is a square of 8, जिसको हम square लिखेंगे, x by 2 साथ में लिखा हुए 64 is a square of 8, so 8 साथ में, 22 से cancel होजेगा और 8 की पावर x is equal to 8 की पावर 1, 8 8 से base base से cancel होजेगा, x is equal to 1 यह इसका answer आजाएगा, short question है, दूसरा question देखिए, find the value of x log 3 की पावर x is equal to 4 है, exponential form में इसको convert किजिए exponential form में जब convert करेंगे, तो same log खतम होजेगा 3 की पावर x नहीं, बलके 4 होगी है, is equal to कितना होजेगा, x x उदर चला जाएगा, 4 की जगा पे, और x की जगा 4 आजाएगा, 3 की पावर 4 का मतलब है, 3 को 4 times multiply करेंगे, और जब आप 3 को 4 times multiply करेंगे, तो x की value जो है, वो 81 आजाएगी, x की value, अब यह इसका हमारा answer आजेगा, x is equal to 81, एक और question देखिए इसके लिए, evaluate log 2 और की power 128 है, base है और उसके साथ है, इसको अपने log पहले let करने लाएगा, log 2 128 is equal to x है, अब इसको इस exponential form में लिखिएगा, exponential form में जब लिखेंगे, तो यहाँ पे base में क्योंके 2 है, तो यह जो 2 है, 2 की power x हो जाएगा, और 1 over 28 जो वो same as it is equal में लिखा जाएगा, 1 over 128, 2 की power x is equal to 128 को 2 की power 7 बना देंगे, 128 अगर 2 को 7 times multiply करें, तो 2 को 7 times multiply करें, तो यह कितना आएगा, यह 128 आएगा, 2 की power x is equal to 2 की power 7 को उपर ले जाएगे, reciprocal में जब उपर जाएगी, minus में change हो जाएगी, 22 से cancel हो जाएगा, और x की value minus 7 आजएगी, यह हमारा इसका answer is third कि आएगा के लाएगा है झाourd Tan